सुशीला हॉस्पिटल शिवं मेगा मार्ट के पास में चौक सारट यहां इस्त्री रोग, शिशु रोग, चरम रोग, फिरते रोग, नस रोग, एव सभी परकार की रोगों का इलाज पुशल डॉक्ट्रों द्वारा किया जाता है सारट से शुभम सिंहे की रिपोर्ट, साइबर पुलिस का च्छापा 10 साइबर अपराधी गिरफतार, 13 मोबाईल 21 सिम कार्ड एवं ATM कार्ड बरामद सारट थाना अंतरगत पथड़ा ओपीक शेत्र के नवादा गाम से 10 साइबर अपराधियों को साइबर थाना देवघर की पुलिस ने गिरफतार किया है गिरफतार साइबर अपराधियों के पास से पुलिस ने 13 मोबाईल और 21 फरजी सिम कार्ड एवं एक ATM कार्ड बरामद किया गया जानकारी के अनुसार गिरफतार अपराधियों में नवादा गाम निवासी, गुल्टन नापित, सुरज नापित, कन्हिया मिर्धा, मुहमद रियाज अंसारी, मिन्हाज अंसारी, बरकत अंसारी, आसिफ अंसारी, मुहमद शब्बीर, मुहमद जलालुदीन और अस्रार शामिल है। गिरफतार किये गए सभी साइबर अपराधी पथरड़ा पहाड की तलहटी में बैठ कर साइबर अपराध की घटना को अंजाम दे रहे थे। उसी दोरान गुप्त सूचना के आधार पर साइबर थाना देवघर की पुलिस ने ताबर तोड छापे मारी कर दस को फर्जी लिंक भेजकर अपडेट करने का नाम से क्रेडिट कार्ड डीटेल्स प्राप्त कर पैसे ठगी करने के अछजार को जांसे में लेकर बंक डिटेल्स प्राप्त कर ठगी का शिकार बना। कर दिया जा रहा है उसमें दस साइबर अपरादियों के रफ्तारी नवादा जो की पत्रटा थाना चेत्र है उसे हुई है इन लोगों का बेसिकली जो क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड प्रॉड होता है वो ये लोग करते हैं जिसमें SBI क्रेडिट कार्ड और Tata कार्ड से उसक ये सब्सक्राइबर और Tata को समान पर जिसकरता है या घ्रीट परजिस करते हैं इसके स्टमर के मुबाईल पे जाता है जो कस्टमर बात डे देता है या ओठीप भरने का ऑप्शन देता है जिस चफ़े प्रॉड होता है इनके पास से तेरा मोबाईल फोन 21 पर जिसलिएकर और एक ATM कार्ट बरामत हुए है और पूरे भारत वर्ष में जो साइकाइप से उसके तुरू हमने 72 क्राइम लिंक इनके मुबाइल से जो है वो पाया है लिंक बचने का तरीका चल्डोग लिए पजने का एक टरीका है कि कोई भी फरजी वेबसाइट पर लिंक को क्लिक ना करें और जब भी किसी कार्ण का डिटल को लिंक आता है तो आप जरूर देखें कि वो वबसााइट किस चीज को बिलॉंग करता है तो विक साइट जो है कि यह तरह का कम्मुनिकेशन एप की तरह काम करता है अगर आप इसमें डिटेल भरते हैं तो सामने वाले को डिटेल चला जाता है तो आप ठागे जाते हैं विटांस टीवी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक से जरूर करें धन्यवाद